एक व्यक्ति अपनी पत्नी व दो छोटे बच्चों के साथ एक गाँव में रहता था। वह बहुत दुखी था। बड़ी मेहनत से घर का गुजारा चलता था। खेती में अब कमाई नहीं रह गई थी। नतीजन उसने गाँव की खेती और पूरी संपत्ति को बेच पास के नगर में रहने का फैसला किया। नगर के करीब एक पुराने मकान को खरीदकर उसने छोटा सा व्यवसाय शुरू कर दिया। एक दिन मकान के बरामदे में जब वह बैठा था, तभी उसने देखा कि मकान के एक कोने के नीचे से एक भारी सांप बाहर आया और वह वहाँ से चला गया। वह बेहद सहम गया। उसने अपनी पत्नी को बुलाया और देखा कि सांप जहाँ से निकला था, उसके नीचे एक तहखाने नुमा कमरा था। वे दोनों बेहद डर गए। क्या करे? वह तहखाने वाला कमरा खोले, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसे एक बड़ी अनहोनी होने का डर सताने लगा। तभी उसे याद आया कि उसके नगर में एक साधु आए हैं। वे बड़े ज्ञानी हैं। नतीजन उसने साधु से सलाह लेने का निर्णय किया और फिर वह उस साधु के पास गया और उसे पूरी घटना सुनाई। उस पूरे घटनाक्रम को सुनने के बाद साधु ध्यान में लीन हो गया और फिर थोड़े समय के बाद उसने कहा कि उस तहखाने में बहुत सारा धन है, सोने चांदी के गहने हैं, मगर उस पर सर्प योग है। यदि तुमने उसे खोला तो तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। यह सुन व्यक्ति घबरा गया और फिर उसने साधु से अनुरोध किया कि वह क्या करे।
फिर साधु ने एक बड़ा पत्थर दिया और कहा कि वह उस पत्थर से तहखाने के चारों तरफ दिन में पांच बार रेखाओं द्वारा निशान बनाए और लगातार 25 वर्षों तक प्रतिदिन उसे उस तहखाने के चारों तरफ दिन में पांच बार निशान बनाना होगा, तभी वह सर्प योग मिटेगा और फिर उसे उस तहखाने की अथाह धन दौलत मिल जाएगी। फिर वह साधु उस व्यक्ति से अपनी दक्षिणा की रकम लेकर वह वहां से चला गया। उस साधु द्वारा बताई गई बातों को उस व्यक्ति ने अपनी पत्नी से कहा। वह व्यक्ति खुशी के मारे फूला नहीं समा रहा था। वह रोज दिन में पांच बार उस तहखाने के चारों तरफ निशान लगाता और उस तहखाने के अंदर के सोने चांदी व धन के बारे में सपने देखने लगा। मगर साथ साथ वह चिंतित था कि क्यों साधु ने उसे 25 सालों का इंतजार करने के लिए कहा। खैर, वह क्या कर सकता था। जैसा साधु ने बताया, वह प्रतिदिन उस तहखाने के चारों तरफ पांच बार निशान लगाता और उसके अंदर के धन को कैसे खर्च करे उसकी योजनाएं बनाता। जैसे जैसे दिन बीतते गए उसकी उत्सुकता बढ़ती जाती। किसी काम में उसका मन नहीं लगता, सारे काम उसे बेकार लगते। वह सोचता कि जब उसे धन मिलना ही है तो वह व्यर्थ में परिश्रम क्यों करे। वह अपनी पत्नी से भी इसकी चर्चा करता, वह भी बहुत खुश होती। धीरे धीरे एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, पांच वर्ष बीत गए। उसकी उत्सुकता से भरे सपने उसे बीतते दिनों में और बेचैन करते। वह सोचता कि उस धन से वह एक बहुत बड़ा व्यापारी बनेगा, तो कभी सोचता कि वह उस धन से पूरा नगर ही खरीद लेगा, तो कभी वह सोचता कि वह उस नगर का राजा बनकर उस पर राज करेगा।
उसके सुनहरे सपने हर दिन एक नया गोता लगाते। इन सब के चक्कर में उसका वर्तमान जीवन बेहद दुखद हो गया। उसके बच्चे बड़े हो रहे थे। बड़ी मुश्किल से वह रूखी सूखी रोटी खाकर गुजारा करता। उसकी इस प्रकार की मनस्थितियों ने उसके और उसके परिवार की बड़ी दयनीय स्थिति बना दी। कभी वह तंग होकर उस तहखाने को तोड़कर सारा धन लेने का निर्णय लेता, मगर उसे उस साधु की बात याद आ जाती। फिर वह रुक जाता और सोचता कि एक बार समय बीत जाए तो सारा धन उसका होगा, फिर वो जो चाहेगा वो सब करेगा। धीरे धीरे दस वर्ष, फिर पंद्रह वर्ष बीत गए। बड़ी मुश्किल से उसने बच्चों का शादी ब्याह किया, मगर बड़े तकलीफ देह जीवन में उसने कभी भी उम्मीदों को नहीं छोड़ा। वह प्रतिदिन बड़ी उम्मीद से उस तहखाने पर दिन में पाँच बार निशान बनाता और समय बीतने का इंतजार करता। बड़ा लंबा समय था, क्या करे, वह धीरे धीरे बूढ़ा हो चला। कभी कभी वह सोचता कि अब उसकी इतनी उम्र हो चुकी, अब क्या करेगा इस धन का। मगर फिर वह सोचता कि चलो अगर उसे कुछ वर्ष ही मिल जाएँ तो भी चलेगा। वह इस तहखाने के धन से अपनी कुछ तो इच्छाओं को पूरा कर सकेगा। धीरे धीरे पच्चीस वर्ष बीत गए। ठीक पच्चीस वर्ष बीतने के पश्चात अगले दिन उसने तहखाने को खोलने का निर्णय लिया। उसने बड़ी बड़ी बोरियों की व्यवस्था कर ली कि वह सारा धन इन बोरियों में भरकर बाहर लाएगा और फिर धीरे धीरे उसे बेचेगा। तो उसने बड़े अरमानों के साथ उस तहखाने का दरवाजा तोड़ दिया। अंदर जाने के बाद कमरे में बड़ी गंदगी भरी हुई थी। पूरा कमरा गंदगियों से भरा हुआ था। मगर उस व्यक्ति को गंदगियों से क्या, वह लगातार ढूंढता रहा। पूरा कमरा छान मारा, उसे कहीं पर कुछ नहीं मिला। पास खड़ी उसकी पत्नी भी कमरे में कुछ ढूंढ रही थी कि उसे भी कुछ धन मिल जाए।
कहा साधु ने अथाह धन संपत्ति होने का दावा किया, मगर वहां पर उसे कुछ नहीं मिला। मगर फिर भी उस व्यक्ति का मन अभी भी मानने को तैयार नहीं था। उसको अभी भी विश्वास था कि धन वहीं पर है। वह एक लोहे का कुदाल ले आया और उस तहखाने को खोदना शुरू कर दिया। उसे अंदर से लगता था कि धन वहीं पर कहीं है। खोदते खोदते उसने तहखाने को एक बड़े गड्ढे में बदल दिया। सुबह से दोपहर हो गई। वह व्यक्ति लगातार उस तहखाने को, जो अब बड़े गड्ढे में बदल चुका था, खोदता जा रहा था। उसे केवल मिट्टी ही मिट्टी दिखाई दे रही थी, मगर कहीं पर उसे धन संपत्ति का एक टुकड़ा नहीं मिला। उस व्यक्ति ने कितने सपने सजोए थे इस धन के बारे में। पूरे 25 साल उसने इंतजार किया था और हर एक दिन उसके लिए पहाड़ सा बन गया। उसने ठीक उसी प्रकार से तहखाने के चारों तरफ निशान बनाता जैसा कि साधु ने बताया था, और वह भी दिन में 5 बार। इसी धन के कारण वह कभी भी उस घर से दूर नहीं गया। इतनी परिश्रम, त्याग व उम्मीदों को टूटता देख पास खड़ी उसकी पत्नी ने अपने पति के कंधे पर हाथ रख कहा, बस करो, अब कुछ नहीं मिलेगा। गलती उन्हीं की है जो उन्होंने ऐसी बातों पर विश्वास किया। काश वे साधु की बातों में ना आते और पहले दिन ही उस तहखाने को खोलकर देख लेते। केवल एक भ्रम ने उनके जीवन से 25 साल बर्बाद कर दिए। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर देखते हैं कि जीवन केवल उम्मीदों और भ्रम पर नहीं जी जाती, बल्कि यथार्थ का जानना भी जरूरी होता है। शायद इसी प्रकार के भ्रम सामान्य मानव समाज से भी जुड़े दिखाई देते हैं। सत्य की कसौटी क्या होती है? क्या इसे केवल आस्था और विश्वास के सहारे जिया जा सकता है? क्या उस व्यक्ति ने विश्वास नहीं किया था, मगर कब उसका यह विश्वास अंधविश्वास में बदल गया, इसका भान ही उसे नहीं रहा।
रहस्यों या चमत्कारों की दुनिया पर विश्वास न करके अगर उसने पहले ही दिन तहखाना खोल दिया होता तो यह घटनाक्रम उसके साथ नहीं होता और यही घटनाएं हमारे साथ भी हो रही हैं। हम तो इस जगत और खुद के बारे में जानना तो चाहते हैं, मगर केवल रहस्यों और चमत्कारों की दुनिया से। क्यों नहीं हम इस जगत या दुनिया को और खुद को पहले समझें और बाद में निर्णय लें कि वास्तविकता क्या है। बजाय इसके ना तो हम इस जगत, ब्रह्मांड, प्रकृति के बारे में कुछ जानते और ना खुद के बारे में, और केवल कल्पनाओं के सपने बुनते रहते हैं कि कोई ईश्वर इसे संचालित कर रहा है, कहीं पर स्वर्ग है, हेवन है, जन्नत है या ऐसा लोक है, और पूरे जीवन को उसी के पीछे बर्बाद कर देते हैं। क्यों नहीं हम दुनिया से जुड़े प्रश्नों को दुनिया के सहारे ढूंढें और खुद से जुड़े प्रश्नों को खुद के सहारे। क्यों हम एक रहस्यमयी चमत्कारिक शक्तियों या दुनिया के सहारे या दुनिया को इससे जोड़ें? इनका कोई प्रमाणीकरण है? ये कैसे संभव है कि इस प्रत्यक्ष जगत व स्वतः को एक अप्रत्यक्ष ईश्वर व लोकों के सहारे ढूंढें? क्यों नहीं इन प्रश्नों का उत्तर उन्हीं के जरिए ढूंढा जाए जहां पर यह प्रश्न उत्पन्न होते हैं। ये यथार्थ के प्रश्न हैं और इन्हें यथार्थ के रूप में ही ढूंढा जाना चाहिए। और यही प्रयास हमें तथागत बुद्ध के प्रयासों में भी दिखाई देता है कि इस दुनिया या ब्रह्मांड के प्रश्न ब्रह्मांड से ही उत्पन्न हैं और इनका जवाब यहीं पर ढूंढा जाना चाहिए। हमारे अंदर के प्रश्न हमारे अंदर से उत्पन्न हुए हैं और इनका उत्तर हमारे अंदर ही ढूंढा जाना चाहिए। और बुद्ध ने अपने चिंतन में पाया कि यह जगत नियमों से संचालित है, ना कि किसी देवता, भगवान या परमेश्वर जैसे अस्तित्व से। नियमों से संचालित इस ब्रह्मांड की व्याख्या करते हुए तथागत बुद्ध के संदेशों को पांच नियमों में विभाजित किया जाता है। बौद्ध ग्रंथों में बुद्ध संदेशों को सार के रूप में इन पांच नियमों से समझा जा सकता है।
बुद्ध ने सिखाया कि ब्रह्मांड में पांच प्रकार के नियम काम करते हैं, जिसका अर्थ है प्राकृतिक नियम, एक लौकिक व्यवस्था जिसको हम होता हुआ देखते हैं। मतलब आप इस ब्रह्मांड में इन पांचों नियमों को घटित होता हुआ देखते हैं और इन्हीं पांच नियमों से यह जगत और इस ब्रह्मांड को परिभाषित किया जाता है। यह हमारे सामने घटित होता है और जब आप सच्चाई को जान जाते हैं तब संदेह की कोई बात नहीं रह जाती। क्यों उस व्यक्ति ने 25 साल के बाद उस तहखाने को खोलने का निर्णय लिया? क्यों नहीं उसने पहले ही दिन तहखाने को खोल दिया होता तो जो सत्य 25 वर्षों के बाद उसे मिला वह पहले ही मिल गया होता। तो इन नियमों को हम प्रकृति में समझने की कोशिश करेंगे। तो क्यों नहीं इन प्रकृति के नियमों को हम प्रकृति में समझने की कोशिश करते। ये नियम तो प्रत्यक्ष हमारे सामने घटित होता हुआ हम देखते हैं, तो क्यों नहीं इन नियमों के सहारे इस ब्रह्मांड को समझने की कोशिश करें। तथागत बुद्ध ने अपने चिंतन में इन्हीं प्रश्नों का उत्तर ढूंढा था और इसी का नतीजा था Pratitasamutpada. Pratitasamutpada के संदर्भ में बुद्ध संयुक्त निकाय के आहार वग्गों के खंड में कहते हैं कि Pratitasamutpada का नियम शाश्वत है। कोई बुद्ध हो या ना हो, यह नियम तो अपना काम करता ही रहता है। जैसा पिछले कई वीडियो में हमने देखा कि जब बुद्ध ने इस जगत या प्रकृति का निरीक्षण किया, तब उन्होंने अपने शोध में यह पाया कि यह प्रकृति या जगत विशेष नियमों के अनुसार पर ही कार्य करती है। जगत या इस प्रकृति में होने वाले सभी घटनाक्रम किसी न किसी नियमावली में बंधे हैं और वे अपने नियमों का दायरा तोड़ नहीं सकते हैं। और इसके साथ ही साथ बुद्ध ने अपने अनुसंधान में कि जगत एक अटल नियम का पालन करता है और वह है Pratitasamutpada. Pratitasamutpada का अर्थ एक के होने पर दूसरे की उत्पत्ति।
दूसरा उत्पन्न ही इसीलिए है कि पहला था। और बुद्ध के संदेशों से स्पष्ट है कि ये नियम स्वचालित हैं। ये परिस्थिति और घटकों के होने पर कार्य को उत्पन्न कर देते हैं। इसके लिए किसी कर्ता या परमेश्वर की आवश्यकता नहीं है। सभी विषय या नियम स्वचालित होते हैं, उनके लिए कोई ईश्वर की इच्छा की आवश्यकता नहीं होती है। और इन्हीं बुद्ध संदेशों का विस्तार पांच नियमों से होता है, जिसमें से पहला है Utu Niyam. Utu Niyam के निष्कर्ष में सभी प्राकृतिक निर्जीव पदार्थों के नियमों के संदर्भ में देखा जाता है। चाहे वर्षा हो, गर्मी हो या ठंडी, ये मौसम एक के बाद एक नियमों की श्रृंखला में आते हैं। इन जलवायु के बदलाव में एक निरंतरता देखी जाती है। तो इस भौतिक जगत में होने वाले परिवर्तनों को Utu Niyam कहा गया। दूसरा नियम है Bija Niyam. Bija Niyam जीवित जीवों का नियम, आनुवंशिकता का नियम, बीजों की प्रकृति और अंकुरित पत्तियों, फूलों, फलों और पौधों के जीवन की विशेषताओं को नियंत्रित करता है। तीसरा नियम है Citta Niyam. चित्त को हृदय या मन के भावनात्मक पक्ष के रूप में जाना जाता है। Citta Niyam का अर्थ है वह मानसिक गतिविधियों का नियम जो चेतना, विचारों, धारणाओं, मानसिक अवस्थाओं को संचालित करता है। बुद्ध के संदेशों के अनुसार हर मानसिक अवस्था व उनमें होने वाले घटनाक्रम अपने कारकों पर निर्भर होते हैं। हमारी मानसिक अवस्था या चित्त वृत्तियों का प्रकटीकरण हमारी वाणी, क्रियाओं और विचारों के लिए जिम्मेदार होता है। और चौथा नियम है Kamma Niyama. कर्म को साधारण भाषा में कहा जाता है क्रिया। बुद्ध कर्म या कर्म के विशेष नियम का उल्लेख करते हैं कि जो भी कुछ मनुष्य करता है उससे कोई न कोई फल उत्पन्न होता है। कोई भी अलौकिक शक्ति या परमेश्वर नहीं है जो अच्छे कर्म वाले लोगों को पुरस्कृत करने और बुरे कर्म वाले लोगों को दंडित करने का निर्देश या नियंत्रित करता है।
बुद्ध इसके विपरीत कहते हैं कि अकुशल कर्म ही जीवन में हानिकारक विघ्न या प्रभाव उत्पन्न करते हैं और कुशल कर्म में जीवन के अंदर स्वतः ही लाभदायक परिस्थितियों के उत्पन्न करने की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है। कर्मफल का नैतिक नियम जीवन के साथ और उसके बाद की अवस्थाओं को भी प्रभावित करता है। जहां तक वर्तमान जीवन में कर्म नियम के प्रभावों को घटित होता हुआ देखते हैं, मगर बुद्ध के संदेशों के अनुसार यह मृत्यु के बाद की अवस्थाओं को भी प्रभावित करते हैं, जिसे वे पुनर्जन्म कहते हैं। पुनर्जन्म का इस्तेमाल करते समय इसके अर्थ में बड़ी सतर्कता बरतना जरूरी है। सामान्य भाषा में लोग समझते हैं कि आत्मा जैसी कोई विषय वस्तु का जन्म होता है, मगर बुद्ध ने आत्मा के अस्तित्व को एक सिरे से नकार दिया है। तो फिर जब आत्मा नहीं है तो पुनर्जन्म किसका होता है? वास्तव में इस भ्रम की जड़ है पुनर्जन्म का शब्द, कि वर्तमान में पुनर्जन्म के अर्थ को इतना बदल दिया गया है कि बुद्ध द्वारा पुनर्जन्म की परिभाषा पुनर्जन्म के शब्द से कोसों दूर चली गई। यहां पर पुनर्जन्म शब्द की जगह भव संचरण शब्द का उपयोग करना सही रहेगा कि कर्मफल वर्तमान जीवन पर भी संचालित होता है और इसके साथ भविष्य के भव संचरण पर भी। जब आगे आने वाले वीडियो में इन पर चर्चा की जाएगी तब हम इसे और बेहतर तरीके से समझेंगे। और फिर पांचवा और आखिरी नियम है Dhamma Niyam. सभी नियमों का अनुभव करते हुए उन धारणाओं का पालन करना जो धारण करने के योग्य होते हैं। Dhamma Niyam वे लौकिक नियम और व्यवस्थाओं पर आधारित होते हैं, जैसा कि बुद्ध के संदेशों व शिक्षाओं पर लागू होता है। वे आध्यात्मिक नियम जिसे हम इस प्रकृति के मूल अस्तित्व में पाते हैं। बुद्ध ने इस ज्ञान का संकलन ही अपने संदेशों में किया है और उन्हें अनुकरण के योग्य बताया है। तो इस प्रकार से तथागत बुद्ध के संदेशों का सार इन पांच नियमों के संचालित होते हुए देखा जाता है।
तो इस प्रकार से देखते हैं कि इन नियमों की अवस्था व संचालन अपने आप में सभी प्रश्नों का उत्तर दे देती है। मगर कई बार यह प्रश्न पूछा जाता है कि इन नियमों को कौन संचालित करता है। वास्तव में यह प्रश्न ही गलत है, क्योंकि यह प्रश्न वही व्यक्ति पूछ सकता है जिसने नियमों का चिंतन मनन नहीं किया है या बोध नहीं है। नियम स्वचालित होते हैं, इनके लिए किसी कर्ता की आवश्यकता नहीं होती है। जो इन पांच नियमों के जरिए जगत व खुद को समझ लेता है, उसे Bauddha Darshan का ज्ञान हो जाता है। और आगे हम इन्हीं नियमों को फिर से एक एक कर बोध करने का अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।